और अब बात करेंगे मध्यप्रदेश की जहां मध्यप्रदेश में नई शिक्षा नीती लागू करने की तयारी है शिक्षा विबाग ने भी प्रस्ताफ तयार कर लिया है प्राइमरी स्कूल में आप 6 साल की उम्र में प्रवेश मिलेगा 6 साल से कम की उम्र वालों को कक्षवा एक में एड्मिशन नहीं मिलेगा राश्ची शिक्षा नीती के तहट एड्मिशन नहीं दिया जाएगा भुपाल में 1500 CBSC स्कूलों में एड्मिशन नटक गया है पहली क्लास में करीब 9000 बच्चों का एड्मिशन नटका है UKG में पढ़ रहे बच्चों को दोबारा पढ़ना होगा तो नए शिक्षा नीती लागू करने की तयारी मध्यप्रदेश में पूरी हो गई है जसका प्रस्ताव भियाब शिक्षा विभाग ने तयार कर लिया है और राष्ट्रे शिक्षा नीती के तहट अब 6 साल से कम उम्र के बच्चों को कक्षा एक में अड्मिशन नहीं मिलेगा तो जिन बच्चों की उम्र 6 साल से कम है और अगर वे UKG में पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन जो बच्चे UKG क्लास में हैं, उन्हें एक साल दुबारा मैनत करने होगी, एक साल दुबारा पढ़ना होगा, ताकि वे छे साल के और कक्षा एक मैडमीशल ले सके। जो हैं वो पहली UKG, LKG में पढ़ रहे हैं, ऐसे में कहीं कि बच्चों को दोबारा UKG में पढ़ना पढ़ेगा, क्योंकि सरकार का नयानियम है, उन्हें नहीं नीतिक अंसार अब 6 साल से कम उमर का बच्चा में पहली कर्चा में एक साल से जा रहा है कि जब बच्चे की उमर पांस साल से जादा होती है, तब जीरे जीरे उसका सारी दे को मांसे इवगास होता है, ऐसे में वो पांसी ग्रूप से मजबूत होता है कि जो पढ़ाई का लोड है, वो बहन कर सके और यहीं करने की नहीं सिक्चा नीतिक अंसार, अब 6 साल से कम उमर के बच्चे पहली पढ़ना होगा